इस लाल बटन को दबाइए और सब्सक्राइब कर दीजिए Only4You चैनल को और दबा दीजिए इस बेल को ताकि हर न्यूज़ पहुंच सके सबसे पहले आप तक। तो दोस्तों पहले तो आप ये देख लीजिए कि आज हम क्या सीखने वाले हैं, उसके बाद में जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपने देखा कि मैंने ये बताया है कि भाई दो कार्टून कैरेक्टर को कैसे लड़ाया जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आप कार्टून मूवी बनाना चाहते हैं और उसमें कोई फाइट सीन दिखाना चाहते हैं तो वो आप कैसे करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इससे पहले मैं एक tutorial ला चुका हूं muvizu पर, जिसमें मैंने बेसिक कंट्रोल के बारे में बताया है, कैसे आपको सीन क्रिएट करना है, कैसे आपको कैरेक्टर क्रिएट करना है, साथ ही साथ उसके जो है रूप रंग, उसका कलर जो है आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, आप वहां से जाके डायरेक्टली देख सकते हैं ताकि आपको बेसिक जो है इसका समझ में आ जाए, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि दो कार्टून कैरेक्टर को कैसे लड़वाएं, साथ ही साथ उसमें साउंड भी कैसे ऐड करें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर आपके सामने आ गया है muvizu, ये muvizu का इंटरफेस है। यहाँ पर दोस्तों आप कोई भी सीन क्रिएट कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर एक सिंपली प्लेन सीन लेने जा रहा हूं, एम्प्टी सीन। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा, ओके कर दूंगा। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पूरा ये जो है प्लेन सीन क्रिएट हो चुका है। अगर मैं इसमें सीन बनाना चाहूं तो वो भी मैं बना सकता हूं। तो ये tutorial मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा कि जिसमें आप देखेंगे कि खुद का सीन हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, क्रिएट में जाना है। क्रिएट में सबसे पहले आपको दो कैरेक्टर्स लेने होंगे क्योंकि आपको दोनों को लड़वाना है। तो यहां पर मैं कैरेक्टर्स पर क्लिक करता हूं। दोस्तों यहां पर मैं बता दूं कि अगर आप दो कैरेक्टर्स को लड़वाना चाहते हैं तो जैसे कि पुलिस मैन हो गए, मिलिट्री मैन हो गए, ऐसे लोग, मतलब कि अगर आपको डॉक्टर नहीं लेना है, अगर आप डॉक्टर लेंगे तो डॉक्टर का प्रोफेशन जो है अलग है और जो मिलिट्री वाले हैं, पुलिस वाले हैं, उनका प्रोफेशन अलग है। तो डॉक्टर भाई मारपीट नहीं करेगा। तो यहां पर इन चीजों का खास ध्यान रखना है क्योंकि उससे रिलेटेड इफेक्ट से आपको इस muvizu में दिखाई देंगे, ठीक है। तो आपको यहां पर फेवरेट्स पे जाना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ढेरों ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहां पर मैं सिंपली जो हूं मैन में जाता हूं, ठीक है। मैन के अंदर भी मैं कोई ले सकता हूं, जैसे कि मिलिट्री ऑफिसर। यहां पर मैं इन पर क्लिक कर देता हूं एंड यहां से सिंपली मैं कर देता हूं क्रिएट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे सामने एक मिलिट्री ऑफिसर आ गया है। तो अब जो है माउस की लेफ्ट क्लिक से मैं इसे छोटा बड़ा कर सकता हूं, इसकी पोजीशन चेंज कर सकता हूं। भाई फिलहाल जो हूं मैं इसका जो है अब चेहरा इस तरफ कर देता हूं, ठीक है, क्योंकि ये फाइट करने वाला है। अब जो है दूसरा सीन जो है मुझे लेना है, तो मैं अब देखता हूं कि कौन सा सीन सही रहेगा।
दूसरा सीन जो है दोस्तों, यहाँ पर मैं एक शैतान ले लेता हूँ, डेविल जिसको हम बोलते हैं। तो यहाँ पर मैं डेविल पर क्लिक करूंगा और सिंपली जो है क्रिएट पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो अब इसको भी मैं माउस की लेफ्ट क्लिक से पीछे ले जाऊंगा और इस तरह से यहाँ पर सेट करूंगा, ठीक है। जितना हो सके इन दोनों को पास पास में रखिए ताकि इसके जो घूसे है, इसके जो पंच है, इसके जो लाते हैं, इस तक पहुंच सकें, ठीक है। <laughs> तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों भाई एक दूसरे को देख रहे हैं। एंड यहाँ पर आप इसका जो है फिर से मैं बता देता हूँ, अगर आप इसका कुछ भी चेंज करना चाहते हैं सिंपली इस पर राइट क्लिक कर दीजिए। राइट क्लिक करने के बाद में जो है इसके आप इसका पूरा जो है लुक आप चेंज कर पाएंगे। जैसे कि मैं अभी ये कर देता हूँ, एक अच्छा खासा इसको विलन बना देते हैं। तो ये देख सकते हैं कि इसके ऊपर जो है इस तरह का जो है टोपी जैसा आ गया है, ठीक है। तो अब चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर इन दोनों कैरेक्टर्स की लड़ाई करवानी है, तो भाई पुलिस वाला जो है इसको मारेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ये मिलिट्री ऑफिसर पे क्लिक करना है। यहाँ पर सिंपली आपको सबसे पहले जाना है प्रिपेयर में, आपको जाना है कैरेक्टर एनिमेशन में। तो दोस्तों उसके बाद में आपको क्लिक करना है इस नन पर। अगर नन वाला ऑप्शन नहीं है तो आप सिंपली ये जो पोज है या फिर यहाँ पर भी उसे सेट कर सकते हैं जो एक्शन आप करवाना चाहते हैं। तो चलिए मैं इस पर करता हूँ डबल क्लिक। जैसे ही मैं डबल क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आपके सामने जो है सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर एक सीन है भाई फाइट का, तो यहाँ पर फाइट का एनिमेशन करवाना है इसलिए मैं फाइट पर क्लिक करूंगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम ये मिलिट्री वाला जो है बंदा इस पर अटैक करेगा तो हम अटैक पे जाएंगे क्योंकि उससे रिलेटेड एक्शंस हमें मिल जाएंगे। जैसे कि ये किक है तो ये देख सकते हैं कि इसने किसको किक मारी, ठीक है। तो एक तो मैं ले लेता हूं ये किक वाला, ठीक है, और दूसरा पोज जो है डबल क्लिक इस पे करता हूं। फिर से मैं जाता हूं फाइट पर और यहां पर मैं जाऊंगा ये वाली किक पर, ठीक है, राउंड हाउस किक। ये किक काफी कमाल की है, देखिए इस तरह से जो है ये वाली किक भी मैं ले लेता हूं, ओके कर देता हूं। अब जो है दोस्तों इसे सिंपली हम रिकॉर्ड करेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं डायरेक्ट बटन दिया हुआ है, मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड यहां से अब मैं क्या करूंगा, रिकॉर्ड करूंगा, ठीक है। थ्री टू वन रिकॉर्ड होगा, उसके बाद ये दोनों पे मैं क्लिक करूंगा। तो देखिए मैं यहां से इस पर क्लिक कर देता हूं, थ्री टू वन, ये देखिए मैं किक पर क्लिक करता हूं और थोड़ी देर बाद ये राउंड हाउस किक पर भी क्लिक कर देता हूं और उसके बाद रिकॉर्डिंग स्टॉप कर देता हूं, ठीक है। तो यहां पर एक चीज हमारी क्लियर हो चुकी है कि भाई मिलिट्री वाले बंदे ने खुद का काम कर दिया है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसा दिखेगा हमें, थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देता हूं ताकि आप क्लियरली इसे देख सकें, ठीक है। तो यहां पर ये बिगिनिंग में ला देता हूं ताकि आप देख सकें। ये देखिए, तो यहां पर इसने पहली बार मारा है और ये थोड़ी देर के बाद इसने दूसरी बार मारा है, ठीक है।
तो भाई पहले कैरेक्टर का तो काम हो चुका है। अब चलिए देखते हैं दूसरे, दूसरा कैरेक्टर भी है, उसी हिसाब से जो है एक्शन करना चाहिए। तो प्रिपेयर में जाएंगे, सबसे पहले आपको इस बंदे पर क्लिक कर देना है क्योंकि अब हमें इस पर इफेक्ट डालनी है, ठीक है। ये मार खा रहा है तो वैसा इफेक्ट यहाँ पर उसे देना होगा। तो यहाँ पर हम प्रिपेयर पे जाएंगे, प्रिपेयर पर जाने के बाद जाएंगे कैरेक्टर एनिमेशन में। तो यहाँ पर सिंपली पोज पर हम डबल क्लिक करेंगे, भाई फाइट वाले सीन में जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों अटैक में नहीं जाना है, हमें इंपैक्ट्स पर जाना है और मिसलेनियस पर जाना है। तो इंपैक्ट्स पर मतलब कि क्या आएगा, जैसे कि किसी को लगेगा तो वो ऐसा एक्शन करेगा। तो मेरे हिसाब से, अ, कौन सा वाला, ये, ये वाला ज़्यादा ठीक है। तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ हिट, और उसके बाद मैं फिर से इस पर डबल क्लिक करता हूं और यहाँ पर अब दूसरे, दूसरा कोई एक्शन ले लेता हूं क्योंकि ये दो बार मार रहा है। तो अब मैं फिर से मिसलेनियस में जाता हूं और ये वाला ले लेता हूं अपर कट के ओ, ठीक है। आप सबको देख सकते हैं कि किस तरह से ये गिरेगा या उठेगा। तो मैं अपर कट वाला ले लेता हूं ताकि ये गिर जाए। तो इसे मैं सिंपली ओके कर देता हूं। भाइयों अब यहां पर सिंपली आपको कर देना है डायरेक्ट ओके, और यहां पर अब मैं फिर से करूंगा रिकॉर्ड के सीन पर क्लिक, थ्री टू वन। तो अब ये जब मारेगा तब मैं जो हूं ये हिट कर दूंगा। तो ये अब मारेगा ये, और दूसरा वाला ये देखिए, ठीक है। तो यहां पर मैंने दोनों जो है इफेक्ट डाल दिया है, लेकिन दोस्तों ये परफेक्ट नहीं है। देखिए किस तरह से परफेक्ट नहीं है मैं आपको बता दूं। ये देखिए जैसे मैं इसे पीछे करता हूं, यहां पर जब इसने इसे पहली बार किक मारा है तो ये तुरंत नहीं हिल रहा है। तो अब हमें ऐसी सेटिंग करनी है कि ये उसके हिसाब से हिले, ठीक है। ये देखिए, तो इसके लिए क्या करना होगा, ये अच्छी तरह से दिखे उसके लिए मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए जब इसकी लात इस तरफ गई है तब मतलब कि पूरा हो जाने के बाद ये जो है एक्शन कर रहा है। हमें तो ऐसा बताना है कि जब उसे लगे तुरंत ही एक्शन दिखाई दे। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूं, बहुत ही आसान है। टूल्स में जाना है, टाइमलाइन में जाना है। यहाँ पर मैं इसे जूम आउट कर देता हूं ताकि मुझे जो है क्लियर पिक्चर दिख सके। एंड इन दोनों को मैं आगे ला देता हूं, ठीक है। अब आपके सामने पिक्चर दिख रहा है। तो यहां पर दोस्तों अब जो है मैं आपको बताता हूं, जैसे कि ये है, अब ये देखिए ये मार रहा है, यहां पर अब इसका लात गया है। तो ये आपके सामने दो एनिमेशन यहां पर दिखाई दे रहे हैं, पहला है हिट का और दूसरा वो जो घूम कर गिरेगा वो। तो अब ये भाई ये बंदा इस पोजीशन पे मार रहा है, तो ये जो पहला एनिमेशन है, ठीक है, ये देखिए जैसे कि मैं अगर यहां ला देता हूं तो आप देखेंगे कि तुरंत ही ऐसा लग रहा है कि कोई एक्शन हो रही है। अब देखिए आप, ये देखिए, ओके, तो यहां पर थोड़ा सा जो है इससे मुझे ओके, इसको मैं थोड़ा और आगे ला देता हूं। अब देखते हैं, ये देखिए परफेक्ट हो गया, आपने देखा। अब मैं इसे अगर प्ले करूं, ये देखिए एकदम परफेक्ट हो गया है। पहला सीन हमारा जो है परफेक्ट हो चुका है। अब चलते हैं दूसरे सीन के पास में। ये जो है जो घूम के गिरेगा ये वो है। तो अब चलते हैं दूसरे सीन के पास में। तो अब जब इसकी लात, ये देखिए, ये देखिए इसके सर पे आएगी, ये देखिए, ठीक है। तो अब ये जब इसकी लात यहाँ पर पहुंचती है इसके सर के पास में, तो ये जो दूसरा वाला एनिमेशन है इसको आप खींचिए और यहाँ पर ला दीजिए। अब इसका एक्शन भी थोड़ा सा इसे लगे, ओके बहुत ज्यादा हो गया, तो भाई मैं इसको यहाँ पर ला देता हूं। अब देखते हैं कि क्या ये सही है या फिर नहीं है। ये देखिए एकदम परफेक्ट हो गया। तो आपने देखा कि ये किस तरह से काम करता है। तो अब जो है मैं इसको फिर से आपको दिखा देता हूं कि कैसा ये दिखेगा। भाई इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं। लास्ट में हम लोग कैमरे की पोजीशन सेट कर देंगे ताकि हम जो है हमारा वीडियो सेव कर सकें, ठीक है। तो अभी जो है मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि कैसा ये दिखेगा। आप देख सकते हैं काफी परफेक्ट हो गया है ये। ये देखिए पहली चीज, और ये हो गया है दूसरा, ये देखिए। तो भाइयों आपने देखा कि बहुत ही आसान है। अब लास्ट चीज जो है इसमें हम ऑडियो ऐड करेंगे। तो ऑडियो ऐड करने के लिए दोस्तों यहाँ पर प्रिपेयर में जाएंगे, ऑडियो पर जाएंगे। दोस्तों ये जो ऑडियो है आप नेट से Free Sound Effects नाम की एक साइट है वहां से ले सकते हैं। तो यहाँ पर बैकग्राउंड में ऑडियो चाहिए तो नन पे मैं डबल क्लिक करूंगा, इंपोर्ट करूंगा। पहला जो ऑडियो है वो है, ये देख सकते हैं मैंने दो ऑडियो पहले लिए हैं, एक पंच का और एक अटैक का। तो पहले मैं ले लेता हूं पंच, उसके बाद यहां पर ओके कर देता हूं। तो पंच यहां पर आ चुका है। दोबारा मैं करूंगा डबल क्लिक, यहां पर इंपोर्ट, इंपोर्ट करने के बाद मैं अटैक ले लेता हूं, इसे ओपन कर देता हूं, ओके कर देता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं दो इफेक्ट आ गई हैं। अब यहां से सिंपली मैं डायरेक्ट पर क्लिक करूंगा। डायरेक्ट पर क्लिक करने के बाद में मैं देख लेता हूं क्या ये बैकग्राउंड ऑडियो इसमें आ चुका है या फिर इसे भी हम रिकॉर्ड करेंगे। तो टाइमलाइन में चलते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं डायरेक्ट करने के बाद में दोनों ऑडियो जो है यहां पर आ चुके हैं। देखिए ये पहला ऑडियो जो है ये रहा बैकग्राउंड ऑडियो वन और बैकग्राउंड ऑडियो टू, क्योंकि मैंने दो साउंड ऐड किए हैं, ठीक है। तो ये आप ऑडियो में आपको सुना देता हूं, ऑडियो आप सुनना है, वीडियो को बाद में देखिए। ये देखिए पहला ऑडियो और ये, ठीक है, ये दो ऑडियो हैं। तो अब जो है हम क्या करेंगे, सिंपली इन्हें जब ये एक्शन करेगा तब हम इसे ऐड कर दें। देखिए पहला जो है ये देखिए ये इसको मार रहा है, तो ये पहला ऑडियो जो है मैं यहां सेट कर दूंगा, ठीक है, पहला ऑडियो पहले पॉइंट पे। अब दूसरा ऑडियो को मैं पीछे ले जाता हूं, ये देखिए अब दूसरा सीन जब आएगा, ये देखिए इस पोजीशन पे मुझे दूसरा ऑडियो डालना है। देखिए ये वाला जो पोजीशन है इस पर मुझे दूसरा ऑडियो डाल देना है। तो चलिए अब मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं। ये देखिए पहला, और ये दूसरा। परफेक्ट। तो हमारा जो है सीन ऑलरेडी रेडी हो चुका है एंड अब जो है इसे मैं बंद कर देता हूँ। यहाँ पर इसे पहली पोजीशन पे सेट कर देता हूँ ये कर्सर को, क्योंकि अब हम जो है Video को सेव करेंगे। तो भाइयों अब ये जो कैमरा है इसका कमाल का सेटिंग करना होगा ताकि अच्छी तरह से दिख सके। तो भाई इसको राइट क्लिक से घुमा दीजिए, इसको इस तरह पास में ला दीजिए, क्योंकि अगर आप इसको अच्छी तरह से सेट नहीं करेंगे तो आपका Video नहीं बनेगा। क्योंकि ये देखिए कैमरा है, जैसे कि अगर आप अपने घर में शूटिंग करते हैं तो कैमरे को जिस हिसाब से आप रखते हैं उस हिसाब से आपको सेट करना है। थोड़ा पास में ले जाते हैं, ये देखिए ये इसका विंडो है, आप देख सकते हैं कि कैसा दिखेगा ये, ठीक है। तो इसको जो है आप आगे अगर पीछे करेंगे तो देखिए इस तरह से हो जाएगा। तो मैं इन दोनों को एकदम पास में ला देता हूं। अब फाइनली ये जो है कैमरा सेट हो चुका है। अब आपको सिंपली जाना है Video में, मेक Video में। यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूं कि आपको ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा माइक्रोसॉफ्ट Video 1, ताकि छोटी सी साइज में जो है आपका Video बने। और उसके बाद में सिंपली इसे क्या कर देना है, मेक Video पर क्लिक कर देना है और आपका Video बन जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा इस tutorial में कि किस तरह से Video सीन क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस जो है पसंद आ रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं इसी तरह से नए वीडियोस लाता रहूंगा। Thanks for watching guys, bye bye.